हेलो बच्चों, क्या हाल है? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे और सही से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज के वीडियो में हम लोग बात करते हैं क्लास 11 का जो आपका इनऑर्गेनिक का फर्स्ट चैप्टर है, उसके अंतर्गत जो इम्पोर्टेंट फार्मूला है उनके बारे में। तो यहाँ पर कुछ जो आपके फार्मूला हैं, जैसे कि आपका रासायनिक सूत्र, मूलानुपाती सूत्र, अणु सूत्र, संरचना सूत्र और इनसे रिलेटेड जो आपके और तमाम सारे सूत्र बनते हैं, तो उनके बारे में आज के वीडियो में हम लोग बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं यहाँ पर रासायनिक सूत्र के बारे में। तो रासायनिक सूत्र क्या होता है ये जानेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि परिभाषा लिखी गई है कि किसी यौगिक में परमाणुओं तथा उनकी संख्या को प्रदर्शित करने के लिए जो आपका सूत्र इस्तेमाल होता है वो आपका रासायनिक सूत्र कहा जाता है। ठीक है, यानी कि किसी यौगिक में परमाणुओं तथा उनकी संख्या को प्रदर्शित करने के लिए रासायनिक सूत्र का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा रासायनिक सूत्र की परिभाषा। अब इसके बाद में मूलानुपाती सूत्र, मूलानुपाती सूत्र और अणुसूत्र ये आपके ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि ये आपको आगे जो न्यूमेरिकल्स होंगे इसी चैप्टर के, वहाँ पर आपको मूलानुपाती सूत्र और संरचना सूत्र का डिटेल बताना होगा, यानी कि कैलकुलेट करना होगा। तो अगर मूलानुपाती सूत्र के बारे में पूछा जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि परिभाषा में लिखा है कि वह सूत्र जो किसी अणु में उपस्थित विभिन्न तत्वों की परमाणुओं की आपेक्षिक संख्या को प्रदर्शित करता है। ठीक है, यानी कि वह सूत्र जो किसी अणु में उपस्थित विभिन्न तत्वों के परमाणुओं की आपेक्षिक संख्या को प्रदर्शित करता है। कहने का मतलब अगर कोई फार्मूला है तो उस फार्मूले के अंदर कितने तत्वों को समावेशित किया गया है तो उनकी संख्या को ये आपका मूलानुपाती सूत्र बताता है। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल लिया गया है एस्टिक अम्ल। ठीक है, तो एस्टिक अम्ल का सूत्र होता है C H three C double H. तो C H three C double H को अगर हम बेसिकली यहाँ पर शॉर्ट रूप में लिखें, यानी कि इसका अगर मूलानुपाती सूत्र लिखें तो वो क्या होगा, C H two O, C H two O. ठीक है, तो जैसे यहाँ पर दो कार्बन है तो एक कार्बन और चार हाइड्रोजन है तो दो हाइड्रोजन और दो ऑक्सीजन है तो एक ऑक्सीजन, मतलब इसका शॉर्ट रूप या सरलतम रूप यहाँ पर लिखा गया है। तो एस्टिक अम्ल का मूलानुपाती सूत्र क्या हो जाएगा, सी एच टू ओ हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद में बात करते हैं अणुसूत्र के बारे में। तो अणुसूत्र की परिभाषा में यहाँ पर देख सकते हैं <clears throat> कि किसी यौगिक के अणु में उपस्थित विभिन्न तत्वों के परमाणुओं की वास्तविक संख्या को अणुसूत्र से प्रदर्शित करते हैं। मतलब अगर यहाँ पर कोई यौगिक है और उस यौगिक के अणु की बात की जाए और उसमें विभिन्न तत्वों के जो परमाणु हैं और उनकी जो वास्तविक संख्या है उसको यहाँ पर इंडिकेट किया जाता है अणुसूत्र के माध्यम से। ठीक है, तो अणुसूत्र के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, किसी यौगिक के अणु में जो विभिन्न तत्व के परमाणु होते हैं उनकी वास्तविक संख्या को दर्शाया जाता है। ठीक, अब जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है कि अगर आपके पास में उदाहरण है C H three C double H का, यानी कि एसिटिक एसिड का। तो ये एसिटिक एसिड अगर हम चाहें तो इस फॉर्मेट में भी लिख सकते हैं C two H four O two, यानी कि ये जो आपके अलग अलग कार्बन या हाइड्रोजन जो भी हैं उनको हम क्या कर सकते हैं, ऐड करके भी लिख सकते हैं। तो ये एसिटिक अम्ल है C H three C double H, इसको हम आणविक रूप में या अणुसूत्र जो एसिटिक अम्ल का वो होगा वो हो जाएगा आपका C two H four O two, ठीक है। तो यही क्या है, एसिटिक अम्ल का अणुसूत्र है। अब इसके बाद में बात करते हैं संरचना सूत्र के बारे में। तो संरचना सूत्र का मतलब होता है किसी यौगिक के अणु में, किसी यौगिक के अणु में विभिन्न तत्वों की व्यवस्था को हम क्या कर सकते हैं, एक संरचना का रूप दे सकते हैं। तो वही यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि यौगिक के अणु में विभिन्न तत्वों की व्यवस्था को संरचना सूत्र द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। यानी कि जो आपका ये एग्जाम्पल है C H three C double H, ठीक, आणविक रूप में इस तरीके से लिख सकते हैं, इस तरीके से लिख सकते हैं। और अगर संरचना के तौर पर देखा जाए तो एसिटिक अम्ल को ऐसे भी लिखा जा सकता है। लेकिन और अगर आप चाहें तो इसको ओपन कर सकते हैं, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, जिसमें से ये जो आपका पहला कार्बन है और इससे जो तीनों हाइड्रोजन जुड़े हैं उनको सिंगल बंध से इस तरीके से जोड़ देना है, और इसके बाद में दूसरा कार्बन उसको भी सिंगल बॉन्ड से जोड़ना है, और इसके बाद में आपका एक ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड से जुड़ेगा और दूसरा ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जुड़ेगा, और ये वाला ऑक्सीजन आपका सिंगल बॉन्ड से जुड़ेगा। तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, एसिटिक अम्ल का संरचना सूत्र, ठीक है। अब इसके बाद में हम बात करते हैं कि किसी यौगिक के अणुसूत्र तथा मूलानुपाती सूत्र में संबंध क्या होता है। मतलब आपका कोई यौगिक है तो उसका अणुसूत्र होगा और मूलानुपाती सूत्र होगा, तो उनके बीच में रिलेशन क्या होगा ये यहाँ पर देखते हैं। तो अगर अणुसूत्र बराबर सूत्र देखा जाए तो बन जाता है मूलानुपाती सूत्र का होल एन, ठीक है। तो आपसे अगर कहा जाए अणुसूत्र फाइंड करो तो आपको सबसे पहले मूलानुपाती सूत्र फाइंड करना पड़ेगा। मूलानुपाती सूत्र फाइंड होने के बाद में फिर आप अणुसूत्र निकाल सकते हैं। लेकिन उसके बाद में आपको क्या करना होगा, एन फाइंड करना होगा। एन क्या है, एक पूर्णांक संख्या है, यहाँ पर देख सकते हैं एक दो तीन चार से लेकर सौ तक हो सकती है, ठीक है। तो अगर आपको एन निकालना है तो एन के लिए आपका सूत्र बनेगा अणुभार बटे मूलानुपाती सूत्रभार, ठीक है। और अगर आपके पास में अणुभार डायरेक्ट नहीं दिया गया और अणुभार की जगह पर आपको वाष्प घनत्व दी, दिया जाए, तो अगर जब वाष्प घनत्व दिया जाएगा तो अणुभार बराबर आप सूत्र इस्तेमाल करेंगे दो इंटू वाष्प घनत्व, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका तब इस्तेमाल होने वाला फार्मूला जब आपको अणुभार की जगह पर वाष्प घनत्व दिया जाए, ठीक है। तो इसका इस्तेमाल कर लेंगे। और अगर आपको अणुभार डायरेक्ट दिया जाए तो आप एन बराबर अणुभार बटे मूलानुपात सूत्र भार का इस्तेमाल करेंगे। तो अगर आपको किसी भी कार्बनिक यौगिक में विभिन्न तत्वों का परसेंटेज दे दिया जाए या उनका आपका द्रव्यमान दे दिया जाए और आपसे कहा जाए कि मूलानुपाती सूत्र या अणुसूत्र आप बताइए। तो उसके लिए आपका यही सूत्र इस्तेमाल होगा कि अणुसूत्र बराबर मूलानुपाती सूत्र का होल एन। तो सबसे पहले आपको मूलानुपाती सूत्र निकालना होगा, फिर मूलानुपाती सूत्र भार निकालना होगा, फिर आपका एन निकाला जाएगा। तो एन इस फार्मूले से निकाल लिया जाएगा। और अगर अणुभार आपका डायरेक्ट दिया गया है तब ये वाला फार्मूला लगेगा, लेकिन अगर अणुभार की जगह पर आपका वाष्प घनत्व दिया जाएगा तो आपको फिर ये वाला फार्मूला लगाना है, ठीक है। तो इस तरीके से हम इनका इस्तेमाल कर सकते हैं और ये सब छोटे-छोटे फार्मूला हैं और इम्पोर्टेंट हैं क्योंकि इससे आपके कई सारे न्यूमेरिकल्स लगाए जा सकते हैं। तो बच्चों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर इस वीडियो का उद्देश्य और इस वीडियो का जो भी डिटेल है आपको समझ में आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें, जिससे कि हमें ये क्लियर हो कि आखिर में प्रॉब्लम्स कहाँ से है और हमें और क्या इसमें बेटर करने का ऑप्शन मिलता है। ठीक है, धन्यवाद।